नमस्ते, ओम शांति। आपको 300 दिन के ईश्वरीय वरदान में स्वागत है आपका। और आज परमपिता परमात्मा हमें गलत ना सोचो, गलत ना देखो, गलत ना सुनो और गलत ना बोलो, इसके बारे में बताते हैं। तो देखें आज बाबा कहते क्या इस चीज़ के बारे में। परमपिता परमात्मा कहते हैं, सदा अपने पवित्र स्वरूप में स्थित रहे। सदा अपने पवित्र स्वरूप, हमारा ओरिजिनल स्वरूप जब हम इस धरती पर नहीं आए थे तो हम परम धाम में परमपिता परमात्मा के घर पे ज्योति बिंदु होकर के उनके साथ में रहा करते थे। वहाँ पे हमारा शरीर नहीं होता था तो हमें ये पता नहीं होता था कि हम परमात्मा के साथ में हैं, लेकिन हम संपूर्ण मुक्ति में और शांति में, संपूर्ण पवित्रता में रहते थे। वहाँ पे ना कोई किसी चीज़ का वैर था, ना ऊंच नीच की बात थी, ना धन संपत्ति की बात होती थी, ना गोरे काले की बात होती थी, ना कद की बात होती ना स्त्री की, ना पुरुष की बात होती थी, क्योंकि शरीर ही नहीं था तो उससे संबंधित कोई चीज़ें नहीं थी। उसको कहते हैं मुक्ति की अवस्था। तो परमात्मा भी हमें वो ज्ञान दे रहे हैं जिससे कि हम उस अवस्था में फिर से वापस जा पाए। तो आप कहते हैं, सदा अपने पवित्र स्वरूप में स्थित रहे गुण रूपी मोती चुगने वाले, होली हंस भवा। आपने देखा होगा कि हंस दिखाया जाता है देवी देवताओं के साथ में, तो वो हंस भी दिखाते हैं और, और कमल पुष्प के ऊपर भी बैठे हुए दिखाते हैं कि कोई व्यक्ति कमल के ऊपर कैसे बैठ सकता है। साठ के जी का वेट कोई कमल उठा सकता है क्या? कभी नहीं उठा सकता। तो उसका अर्थ क्या है? तो कमल के ऊपर बैठना मतलब कि उनकी सोच बिल्कुल पवित्र थी, कोई भी गलत चीज़, गलत बात उनको छू नहीं सकती थी। यह है देवी देवताओं का जो कमल पुष्प का जो सिंबल दिखाते हैं, चिन्ह जो दिखाते हैं। तो हर चीज़ जो दिखाई जाती है देवी देवताओं के चित्र में, उसका कुछ ना कुछ अर्थ होता है। तो फिर विस्तार में चलें, बाबा कहते क्या है, आप होली हंसों का स्वरूप है पवित्र, और हंस क्या होते हैं? मोती चुगते हैं, बगुले होते हैं वो कंकड़ चुगते हैं। तो कंकड़ चुकना मतलब गलत सोच, गलत बोल, गलत देखना, गलत कर्म करना। <clears throat> तो होली हंस मोती चुगते हैं। आप होली हंसों का स्वरूप है पवित्र और कर्तव्य है सदैव गुणों रूपी मोती चुगना। या तो हम किसी के अंदर बुराइयाँ दे सकते हैं या तो उनकी अच्छाइयाँ दे सकते हैं। देखा जाए तो कलयुग के अंदर इंसान के अंदर एक अच्छाई होती है और दस बुराई होती है। <clears throat> लेकिन परमात्मा कहते हैं आपकी दृष्टि के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी दृष्टि क्या देखना चाहती है। अगर आपकी सोच पवित्र है, अगर आपने चश्मा लगाया हुआ है अच्छी सोच का, तो आपको वो रंगीन दिखेगा। अगर आपने काला चश्मा लगाया है तो औरों के अंदर आपको काला दिखेगी। तो हर एक के अंदर कुछ ना कुछ गुण है जिसको हम रंगीन कहना चाह रहे हैं। तो हर इंसान के अंदर जो गुण है वो अगर हम देखते हैं तो हम गुणों को चुकते हैं।
अवगुण रूपी कंकड़ कभी भी बुद्धि में स्वीकार ना हो। किसी की कोई बुराई भी देख ले अगर आप तो वो आप बार बार उसके बारे में अगर मनन चिंतन करते हैं, वो ऐसा है, उसने ऐसा बोला, उसके अंदर सोचते हो कैसी है। किसी की बुराई, किसी की बेइज्जती भी करना, या किसी के बारे में सोचना भी, वो कितनी घृणा से सोचना या कितने गंदे लेवल पे वो इंसान ऐसे भी सोचना, वो हमारे मन के अंदर एक बीज पैदा कर देता है। आप जितना सोचेंगे उसके बारे में गलत, उतना आपके अंदर बीज पैदा होंगे। और किसी ना किसी दिन वो बीज क्या होंगे? बार बार पानी डालते रहोगे किसी के बारे में सोच सोच के तो वो बुराई आपके अंदर आ जाएगी। वो आपके संकल्प बन जाएँगे। और वो संकल्प आपके कर्मों तक आपको असर डालेंगे। किसी दिन आप ही वही कर्म करना शुरू कर देंगे जो कि आप जिसके बारे में कंप्लेन कर रहे थे। ये आप ध्यान दीजिएगा इस चीज़ के बारे में परमात्मा कहते हैं। लेकिन इस कर्तव्य को पालन करने के लिए सदैव एक आज्ञा याद रहे कि ना बुरा सोचना है। तीन बंदर है ना गांधी जी के, लेकिन यहाँ पे चार हैं। तो ना बुरा सोचना है, ना बुरा सुनना है, ना बुरा देखना है और ना बुरा बोलना है। जो इस आज्ञा को सदा स्मृति में रखते हैं, वह सदा सागर के किनारे पर रहते हैं। सागर कौन है? ज्ञान का सागर। अगर हमने बुरा सोचा, बुरा देखा, बुरा बोला, बुरा सुना तो मन मैला हो गया। तो मैले मन वाली आत्मा कभी मेडिटेशन नहीं कर सकती। मतलब परमात्मा से जुड़ नहीं सकती है वो। तो इसलिए अपने ही भले के लिए, ये नहीं कि मुझको उस इंसान को उसकी जगह दिखानी है, उस इंसान को उसके राइट जगह पर डालना है, उस इंसान को समझाना है कि वो कितना गलत है, उस इंसान ने गलत किया है, उसको पता होना चाहिए। ये सारी चीज़ें हमारा कर्तव्य नहीं है, ये परमात्मा का कर्तव्य है और उसके कर्मों का उसका हिसाब मिल जाएगा। तो हमें क्या करना है? हमें किसी के अंदर बुरा नहीं देखना, ना बुरा सोचना है, ना बुरा बोलना है, ना बुरा सुनना है किसी के बारे में, ताकि हम परमात्मा से निकट रहें। नहीं तो ज़िंदगी निकल जाएगी बुरा सोचने, बुरा देखने, बुरा बोलने, बुरा सुनने में, और परमात्मा का संग छूट जाएगा, सागर के किनारे पे कभी नहीं पहुँच पाएँगे। तो इस चीज़ का ध्यान दे, अपने ऊपर ही आशीर्वाद करें ये सारी चीज़ों को पालन करके। जो इस आज्ञा को सदा स्मृति में रखते हैं, वह सदा सागर के किनारे पर रहते हैं। हंसों का ठिकाना है ही सागर। हंस का रहते हैं, सागर के पास में रहते हैं। तो परमात्मा कहते हैं, हंसों का, होली हंस, हंसों का ठिकाना है ही सागर। सागर कौन? परमपिता परमात्मा। तो आज ये परमात्मा हमें एक मेडिटेशन में, जो हमारे विघ्न जो आते हैं हमारे जीवन में, उससे बचने के लिए ये चीज़ सिखा रहे हैं। अगर आपके जीवन में अगर ये चीज़ें हैं, आप बुरा देख लेते हो, बुरा सुन लेते हो, बुरा सोच लेते हो, बुरा बोल देते हो, तो आपको इस चीज़ को घटाना पड़ेगा अपने लिए ही, ताकि आपकी मेडिटेशन अच्छी हो। और ये मेडिटेशन क्या है, उसको आप सीखने के लिए Brahma Kumari God spiritual university में जा करके निःशुल्क सीख सकते हैं। तो आज का ये संदेश परमात्मा का, आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें। ओम शांति।